बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं ज़ाहिद हुसैन आपको अपने YouTube channel learning with Zahid में वेलकम कर रहा हूँ। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर Monthly Production Report को कैसे बना सकते हैं। Monthly Production Report की फॉर्मेटिंग मैं पहले से कर चुका हूँ ताकि आप दोस्तों का टाइम बच सके। अब हम सिर्फ यहाँ पर फार्मूलाज अप्लाई करेंगे। आप इस शीट को देख के अपनी शीट बना दीजिएगा, या फिर मैं कोशिश करूँगा कि मैं इस शीट को आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में इसको डाउनलोड करने का लिंक दे दूँ ताकि आप इस शीट को डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर सकें। तो टाइम वेस्ट किए बगैर हम अपने लेसन की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ ऊपर कंपनी का नाम लिखना है, लर्निंग विद जायद। आपकी जो कंपनी होगी वो आप कंपनी का नाम टाइप करेंगे। यहाँ पर Monthly Production Report टाइटल, जो आप टाइटल देना चाहें, यहाँ पर अगर डेली बना रहे हैं तो daily production report, या वीकली बना रहे हैं तो वीकली Production Report, जो आप टाइटल देना चाह रहे हैं वो यहाँ पर दे दें। उसके बाद यहाँ पर हम मंथ्स टाइप करेंगे। तो मंथ्स के लिए हमने ड्रॉप डाउन लिस्ट बनानी है, तो ड्रॉप डाउन लिस्ट के लिए मैं पहले से ये बना चुका हूँ ड्रॉप डाउन लिस्ट। इसको ड्रॉप डाउन लिस्ट आप डायरेक्टली भी आप ऐड कर सकते हो, या फिर आप इसको नाम चेंज करके वो नाम भी लेकर आ, आ सकते हो। नाम आप कैसे चेंज करोगे, आप फार्मूला में जाओगे और डिफाइन नेम इसको सिलेक्ट करके डिफाइन नेम पे क्लिक करके नाम डिफाइन करोगे यहाँ पर, ठीक है। तो मैं इसको पहले ड्रॉप डाउन लिस्ट का नाम दे चुका हूँ, ठीक है। कैंसिल कर रहा हूँ मैं यहाँ से। ये वो फार्मूलाज हैं जो इस शीट के अंदर इस्तेमाल होंगे। जब मैं इनको इस्तेमाल करूँगा तो उनके डिस्क्रिप्शन इस्तेमाल करते वक्त मैं आपको बता दूँगा। तो चलते हैं हम अपना यहाँ पर सबसे पहले हम ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाएंगे। ड्रॉप डाउन लिस्ट के लिए पहले, अ, बनाने के लिए आप डेटा में जाएंगे, डेटा वैलिडेशन में जाएंगे और यहाँ से इसको आप लिस्ट बना दीजिएगा, लिस्ट। और सोर्स, सोर्स के लिए आप जैसे अब मैंने पहले बताया, अगर आपने नाम डिफाइन किया है तो यहाँ पर आप नाम टाइप करें, अगर नाम डिफाइन नहीं किया तो आप यहाँ पे क्लिक करके उसी शीट में चले जाएं। यहाँ पर देखिए पहले से मेरे पास आ रहा है कि आपने पहले इसको डिफाइन किया हुआ है ड्रॉप डाउन लिस्ट के नाम से। अगर आपने नहीं किया तो फिर आप यहाँ से इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैंने इसको सिलेक्ट किया उसने बता दिया कि ये ड्रॉप डाउन लिस्ट ही है। ओके कर दीजिए तो आपकी ड्रॉप डाउन लिस्ट रेडी हो चुकी है। ये देखिए साइड में एरो आ रहा है, इस एरो पे क्लिक करेंगे तो आपके मंथ आ जाएंगे यहाँ पे। फॉर एग्जांपल हम इसको अगस्त का महीना बता रहे हैं कि अगस्त के महीने की हमें Monthly Production Report चाहिए, अगस्त बता दिया। तो यहाँ पर हमने अगस्त के महीने की पहली तारीख को टाइप करना है, लेकिन हम उसको टाइप करेंगे एक फार्मूला के ज़रिए। यहाँ पर हम अपना फार्मूला अप्लाई करेंगे, is equal to date value. Date value क्या होती है कि एक, अ, जो है ना convert a date in the form of text. Text के फॉर्म में जो डेट होती है उसको एक नंबर के फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है, जिसको एक्सेल समझ पाता है, ठीक है। टेप प्रेस करके DATEVALUE, डेट हमें कौन सी चाहिए, फर्स्ट चाहिए, ठीक है।
एन का साइन लगाएंगे हम, किस महीने की फर्स्ट चाहिए, इस महीने की फर्स्ट चाहिए, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर दें, आपको दे देगा आठवें महीने की पहली तारीख 2020। ठीक है, उसके बाद टू कब तक चाहिए, लास्ट डेट यहाँ पर हम बताएंगे एंड ऑफ मंथ में। अब हम यहाँ पर एंड ऑफ मंथ का फार्मूला यूज़ करेंगे जो हमें बताएगा कि इस महीने की आखिरी डेट कौन सी है। इक्वल टू EOMONTH, और हमारी स्टार्ट डेट कौन सी है, ये वाली हमारी स्टार्ट डेट है। उसके बाद कामा मंथ, कितने मंथ मुझे इसी मंथ की चाहिए तो मुझे मैं ज़ीरो ऐड करूँ, ज़ीरो इसमें ऐड करूँगा। अगर मुझे नेक्स्ट मंथ की चाहिए तो वन ऐड करूँगा। जितने मंथ मुझे जंप करवाने हैं मैं इसमें उतने नंबर ऐड करूँगा। तो मुझे इसी मंथ की अगस्त की चाहिए तो मैं इसमें ज़ीरो डाल के ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर रहा हूँ, तो ये मुझे उसकी अगस्त की ही लास्ट डेट बता रहा है। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि मैं इसकी फॉर्मेटिंग पहले से कर चुका हूँ, तो ये फॉर्मेटिंग मेरी यहाँ पर आ चुकी है। मैं फार्मूला आपको दोबारा अप्लाई करके दिखा दूंगा। यहाँ पर हम जो फार्मूला यूज़ करेंगे वो हम करेंगे कि हमें ये वाली डेट यहाँ पर शो करवा दे, तो इज़ इक्वल टू ये वाली डेट हम दे रहे हैं, एंटर कर रहे हैं, तो उसने मुझे वन दिखा दिया। वन क्यों दिखाया, क्योंकि मैंने इसमें यहाँ से कस्टम फॉर्मेटिंग की हुई है। अगर आपने नहीं की होगी तो ये आपको ये वाली डेट दिखा देगा, इस तरह दिखाएगा। ठीक है, तो आपने क्या करना है, यहाँ पे इसमें फॉर्मेटिंग करनी है, मोड नंबर फॉर्मेट्स में जाके कस्टम, और यहाँ पे दो बार डी लिख दीजिएगा। यानी कि जैसे आप दो बार डी लिखेंगे तो यहाँ पर ऊपर आपको सैंपल दिखा रहा है कि आपको ये चीज़ दिखेगी। ओके कर दीजिए तो ये चीज़ आ गई। अभी मैं आपको दूसरा फार्मूला अप्लाई करके दिखाता हूँ। इफ़ का फार्मूला, इफ़ कंडीशनल फॉर्मेटिंग होती है जिसमें हमें एक कंडीशन देनी होती है और उसके बाद दो रिजल्ट बताने होते हैं, एक ट्रू और एक फॉल्स का। अब लॉजिकल टेस्ट हमारा क्या है, लॉजिकल टेस्ट है जो हमारी प्रोडक्शन, ये पहली डेट की, पहला डेट का जो सेल था डी फाइव का, डी फाइव वो अगर कम है, लेस देन है, किससे, हमारी लास्ट डेट से, ये जो एंड ऑफ मंथ वाला फार्मूला जहाँ हमने अप्लाई किया था वहाँ से अगर कम है, लेस देन है, तो अगर ये हमारा जो, जो लॉजिकल टेस्ट है ट्रू आता है तो फिर हमें यहाँ पर क्या शो करे, तो हमें डी फाइव में एक प्लस कर, कर दे। लेकिन इससे पहले आप इसको जो है स्टैटिक कर, कर दें, इस फार्मूले को यहाँ पर एफ फोर प्रेस कर दीजिए तो ये फार्मूला आपका स्टैटिक हो जाएगा। यानी कि जैसे आप ड्रैग करेंगे तो आपकी ये वाला सेल जो है ये कॉमन रहेगा, बाकी आपका ड्रैग हो जाएगा। तो अभी डी फाइव प्लस वन कर दी, उसमें डी फाइव में एक ऐड कर दें। अगर नहीं ये कंडीशन ट्रू नहीं हो रही तो फिर उस सेल को खाली छोड़ दो, एंटर कर दीजिए, तो यहाँ पर टू आ गया। ठीक है, ये आप जैसे ड्रैग करेंगे तो इसी तरह चलता जाएगा। ये थर्टी वन तक चाहिए, यहाँ तक चाहिए, ठीक, थर्टी वन तक, क्योंकि यहाँ पर इस सेल पे हमने बाय मिस्टेक ये फार्मूला यहाँ पे अप्लाई करना था, नहीं किया, तो इसलिए हम यहाँ पर आगे चले गए। चले खैर, तो ये ऊपर टेक्स्ट का फार्मूला यूज़ किया गया है, हमने यहाँ पर इसको बताया है इक्वल टू टेक्स्ट, किसका, नीचे वाला सेल जो है डी फाइव, डी फाइव का टेक्स्ट रखना है और फॉर्मेट कौन सा रखना है, यहाँ पर जैसे टी यू ई लिखना है तो तीन लिखने हैं, तो आप तीन बार डी प्रेस करोगे, जितने आपने लिखने हैं उतने बार आप डी प्रेस करोगे और ब्रैकेट को क्लोज करके एंटर कर दें तो सैटरडे आ गया। और संडे पे ये कलर कैसे किया गया है, यहाँ पे देखिए, अगर मैं ये डेट चेंज करता हूँ, जून कर देता हूँ, तो ये देखें चेंज हो रहा है। तो ये कैसे चेंज हो रहा है, तो कंडीशनल फॉर्मेटिंग में हमने इसको कंडीशन लगाई हुई है। न्यू रूल, आप न्यू रूल में जाएंगे, use a formula to determine which cell to format, यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पर आपने फार्मूला अप्लाई करना है। ठीक है, लेकिन उससे पहले आप सिलेक्शन बना लें जहाँ आप फार्मूला अप्लाई करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पर आपने सिलेक्शन बना ली, अभी कंडीशनल फॉर्मेटिंग में न्यू रूल बना लीजिए, use a formula to determine which cell to format, और आपका जो फार्मूला होगा वो होगा कि ये जो वाला जो सेल है आपका, लेकिन इसकी जो डी है इसको आप स्टेटिस्टिक ना करें, इसमें जो डॉलर के साइन है वो हटा दें, फोर पे रहने दें और बराबर है फ्राइडे के, यानी कि पहले हमने संडे पे कर चुके हैं तो मैं अभी फ्राइडे को ग्रीन करना चाह रहा हूँ, तो फ्राइडे पे के अगर ये बराबर है तो फिर क्या करो, यहाँ से उस दिन को फ़ॉन्ट को जो है फ्राइडे के फ़ॉन्ट को लाइट ग्रीन कर दो और फिल को डार्क ग्रीन करके ओके कर दो। ओके, ये देखिए ये हमारी कंडीशनल फॉर्मेटिंग यहाँ पर भी अप्लाई हो गई। उसके बाद जो नेक्स्ट फार्मूला हमने यूज़ करना है वो कंप्लीटेड में यूज़ करना है। जितनी प्रोडक्ट्स हम कंप्लीट कर चुके हैं वो यहाँ पर काउंट करके देगा हमें। वो फार्मूला सम का फार्मूला हम यूज़ करेंगे, आल्ट इक्वल के साथ आप उसकी शॉर्टकट की है यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आप सिलेक्शन दे दें, यहाँ से आपने सिलेक्शन दे देनी है यहाँ तक, ठीक है, और ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर दीजिए। ये ज़ीरो बता रहा है कि आपने कोई भी टास्क कंप्लीट नहीं किया। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर अगर टेन टाइप कर देता हूँ, फोर टेन टाइप कर देता हूँ, तो ये मुझे बता रहा है कितने कंप्लीट है। रिमेनिंग का हम कैसे करेंगे कि फॉर एग्जांपल हमें ऑर्डर एक हज़ार ऑर्डर्स मिले हुए हैं कि हज़ार माउस बनाने हैं और हमने दस कंप्लीट किए हैं, तो यहाँ पर हमें रिमेनिंग बता देगा। वो रिमेनिंग क्या है, इक्वल टू ऑर्डर्स माइनस कंप्लीटेड एंटर, तो 990 हमारे रिमेनिंग है। एवरेज हम कैसे निकालते हैं, equal to completed divided by orders. तो ये हमें एक परसेंट बता रहा है कि एक परसेंट हमने कंप्लीट कर दिए हैं। तो एक परसेंट कैसे बता रहा है कि इसकी मैंने यहाँ से फॉर्मेटिंग जो है वो परसेंट में लगाई हुई है, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिएगा, जैसे ये जून है, इसको अगर मैं चेंज करता हूँ इस जून को, तो फॉर एग्जांपल जुलाई करता हूँ तो ये देखें थर्टी वन का हो गया। यहाँ पर फार्मूला नहीं आया क्योंकि ये मैंने ड्रैग नहीं किया हुआ, थोड़ा पीछे गलती हो गई थी इसलिए। ये देखें जैसे मैंने आगे लिया तो ये देखें चेंज हो रहा है, ठीक है। अगर आप यहाँ पर इसको जब फेब्रुवरी करेंगे तो ये अट्ठाईस दिनों का है, तो ये देखें अट्ठाईस दिनों तक हमारी उनतीस दिनों, फिर दो हज़ार बीस में उनतीस का है तो ये ट्वेंटी नाइन डेज़ हमें बता रहा है, ठीक है। जैसे जैसे आप टास्क कंप्लीट करते जाएंगे, यानी कि अगर हम माउस आपका सैटरडे पे दस बनाए हैं और मंडे पे आपने हंड्रेड बना दिए, तो अब जैसे आप हंड्रेड यहाँ पर टाइप करोगे तो देखिए यहाँ पर कंप्लीटेड में वो ऐड हो जाएंगे, रिमेनिंग में वो कम हो जाएंगे और एवरेज हमारी वो हमें कैलकुलेट करके दे देगा। इसी तरह सेम फार्मूले को अगर आप ड्रैग करके नीचे लेकर आते हो और यहाँ पर आर्डर्स आप टाइप कर देते हो, फॉर एग्जांपल हमें इसका भी हज़ार का ही आर्डर मिला हुआ है, तो ये देखें ज़ीरो परसेंट कंप्लीटेड है। यहाँ पर देख लीजिए हमें एरर दे रहा है यहाँ पे, तो एरर को हम कैसे रिमूव करेंगे? एरर हमें पहले तो ये एरर दे क्यों रहा है, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर कोई डेटा ही मौजूद नहीं है जिसको ये, जिसकी ये हमें एवरेज दे, ठीक है। तो इस एरर को कैलकुलेट करने, इसको एरर को ख़त्म करने का क्या तरीक़ेकार है कि हम IFERROR का फार्मूला लगाएंगे यहाँ पे, इक्वल टू IFERROR। अगर एरर शो हो तो पहली वैल्यू कि भाई ये वैल्यू है हमारी, ये वैल्यू है, ये चीज़ आप टास्क परफॉर्म करो। अगर ये टास्क परफॉर्म हो जाता है तो फिर ओके, अगर नहीं हो, हो रहा ये परफॉर्म तो फिर हमें क्या शो करवाओ, दो बार डबल कोड हम दे के ब्रैकेट क्लोज कर रहे हैं, तो फिर दोबारा हमें उसके अगर एरर आ जाता है तो हमें क्या करेगा कि दो बार डबल कोड का मतलब है कि फिर वो सेल को खाली छोड़ दे, इंटर, ठीक है। अभी हम इस फार्मूले को ड्रॉप कर, ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं, नीचे यहाँ तक ड्रैग करके लेकर आते हैं, तो देखें तो हमारे IFERROR फार्मूले ने क्या कर दिया कि यहाँ पर जो एरर शो हो रहा था वो ख़त्म कर दिया। अब देखें यहाँ पर अब कीबोर्ड अगर मैं जैसे यहाँ पर हमने कीबोर्ड के हंड्रेड ऑर्डर्स ले लिए, अगर कीबोर्ड हमने फर्स्ट डे पे पचास बनाए हैं तो यहाँ पर देखें इसने कैलकुलेट काउंट कर दिया और यहाँ पर परसेंटेज और रिमेनिंग पे जो है ना इफ़ेक्ट आ गया। तो ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आप दोस्तों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और साथ में ही अगर आप दोस्तों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही घंटी के आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि मेरे आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप दोस्तों को मिलती रहे। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।